वेलकम दोस्तों, आज की डेट में हमें PDF की जो है डॉक्यूमेंट की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है। कहीं ना कहीं आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है तो भी PDF चाहिए, या फिर आज की डेट में जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपना होमवर्क सबमिट करना होता है वो भी PDF में करना होता है। पहले के टाइम में क्या होता था, हमें PDF कन्वर्ट करने के लिए PDF स्कैनर चाहिए होता था, बट आज की जो वीडियो है हम उसके अंदर बताने वाले हैं कि PDF स्कैनर के बिना भी आप जो है अपने कोई भी डॉक्यूमेंट को PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी कुछ मिनटों में। आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, कैफे में जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे अपना स्मार्टफोन की मदद से PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, कोई भी डॉक्यूमेंट जो आपको चाहिए उसको आपने फोटो लेना है और उसको PDF में हम आपको एक ऐप से कन्वर्ट करना सिखा सकते हैं। तो आइए चलते हैं, बिना टाइम वेस्ट करे देख लेते हैं आपको क्या-क्या स्टेप्स करने हैं। ए टू जेड सारे स्टेप्स आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। आपको सबसे पहले क्या करना है कि आप पहले जाएं गूगल प्ले स्टोर पे। गूगल प्ले स्टोर आपके पास होगा फ़ोन में, आप ये वाला जो आइकन है उस आइकन पे आप क्लिक करें, गूगल प्ले स्टोर कहते हैं इसको। जब आप इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का पेज आपको दिखाई दे जाएगा, जो आपका पहला फोटो है। तो ऊपर जो आपको टेक्स्ट यहाँ पे लिखना है, आपको यहाँ पे लिख देना है PDF स्कैनर ऐप। आप PDF स्कैनर ऐप टाइप करेंगे तो आपके पास जो सबसे पहला ऐप है वो है इंडियन स्कैनर ऐप का, वो एकदम फ्री है। आप उसके ऊपर आप क्लिक करें और डाउनलोड करने के लिए रख दें, अपने आप वो डाउनलोड हो जाएगा। उसका आइकन आपके फ़ोन में मिल जाएगा आपको। आइकन के ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से पेज दिखाई देगा। तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हैं, आप स्किप का बटन दबा दें, आपको इसके अंदर इंफॉर्मेशन जो है वो हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। सेकंड है, आपको वो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको अलाउ करने के लिए बोलेगा। पहली इन्फॉर्मेशन है कि वो स्कैन करने के लिए आपको एक्सेस मांग रहा है, तो आप उसको अलाउ का बटन दबा दें। अलाउ कर देंगे, फिर आपसे वो मांगेगा कि वो आपकी रिकॉर्डिंग और फोटोज वो देखना चाहता है। बिकॉज फोटोज आप क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में वो सेव होंगी, तो आप इसको भी आप अलाउ कर दें। जैसे आप इसको अलाउ कर देंगे तो आपके पास एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा। ये इसका होम स्क्रीन पेज है। आपको नीचे यहाँ पे कुछ एड्स दिखाई देंगे, क्योंकि ये फ्री ऐप है तो वो एड्स आपके लिए यहाँ पे दिखाई देगा, तो आप उसको इग्नोर करें, वहाँ पे क्लिक मत करिएगा। और आपको कुछ ऑप्शंस ऊपर दिखाई देंगे। और अभी के लिए यहाँ पर नो डॉक्यूमेंट दिखा रहा है। नो डॉक्यूमेंट इसलिए दिखा रहा है क्योंकि अभी तक ये हमारे पास एकदम फ्रेश डाउनलोडेड है। फिर आप क्या करें, यहाँ पे दो ऑप्शन है। आप पहले से कोई एग्जिस्टिंग फोटो है आपके फ़ोन में, आप उसको आप PDF में कन्वर्ट करना चाहते हैं। सपोज करो आपका डीएल है या फिर आपका आधार कार्ड है, आपको उसको PDF में कन्वर्ट करना है। हो सकता है आपका उसकी फ़ोटो जो है आपके फ़ोन में ऑलरेडी हो, तो आप उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करके आप वहाँ से जाकर सिलेक्ट करके आप PDF में कन्वर्ट कर सकते हैं। बच्चों के लिए जो आज के डेट में होमवर्क आपको सबमिट करना होता है, आप इसके अंदर कैमरे का बटन आप दबा सकते हैं।
तो मैंने क्या करा है, पहले डॉक स्कैनर के ऊपर मैं क्लिक करा है, तो वापस डॉक स्कैनर के बाद ये वाला ऑप्शन आ गया मेरे पास। फिर मैंने क्या करा, इस कैमरा वाले आइकन के ऊपर मैंने क्लिक करा। कैमरे वाले आइकन के बाद मैंने क्लिक करने के बाद तो ये वाला कुछ इस तरीके से आपके पास ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो मैंने क्या करा, पहले से फोटो खींच ली है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है टू। तो मैंने ये जानबूझ के दो फोटो खींची, आप एक भी खींच सकते हो। और मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सपोज करो बच्चों को आज की डेट में होमवर्क सबमिट करना होता है जहाँ पे पाँच या छः पेजेस इकट्ठे होते हैं, तो आप क्या करें, फोटोज खींचते रहें, वो आपको अलाउ करेगा। फोटोज खींचते रहेंगे तो यहाँ पे वो सेव करता रहेगा। दो है, मैंने दो खींची हैं तो दो हो जाएगी। उसके बाद आप क्या कर दे, बटन दबा दें नेक्स्ट का। नेक्स्ट अगर आप जब बटन दबा देंगे तो आपको इस तरीके का स्क्रीन आपको कुछ दिखाई देगा। जब आप इस स्क्रीन पे जाएंगे तो यहाँ पर वो बोलेगा tap on this to crop, मतलब आपको कुछ एडिट करनी है। आप घबराएं नहीं, फोटो खींचते समय पूरा पेज आ रहा है, मुझे तो सिर्फ छोटा सा पार्ट चाहिए था उसमें से, तो आप वो भी कर सकते हैं। तो आपको क्या करने का, क्रॉप करने का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। तो आप पहली फोटो आपको लगता है पूरी ठीक है तो आप सीधा दूसरी फोटो पे जाएं, बाकी आप सारी फोटोज को क्रॉप कर सकते हैं, आपको वो एक एक करके ऑप्शन दिखाई देगा। तो मैंने क्या करा, पहली वाली फोटो पे मैंने क्लिक करा। पहली वाली फोटो पे क्लिक करने के बाद मेरे पास ये ऑप्शन आया। तो ये मेरी पहली फोटो थी। तो देखिए आप यहाँ पे ये नहीं चाहता कि मैं टीचर को ये फेस दिखाई दे, तो मैंने क्या करा कि सिर्फ इसको पहले पूरी ये फोटो दिखाई दे रहा है, फिर जैसे मैं इसको यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे जब मैं क्रॉप के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करूंगा, एडिट के ऑप्शन पे बेसिकली, तो ये चार डॉट्स आपको दिखाई दे जाएंगी। देख रहे हैं आप, ये चार डॉट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आप इसको मूव कर सकते हैं राइट और लेफ्ट। तो मैंने इसको मूव करके आप देखिए यहाँ पे मैंने मूव कर लिया है सिर्फ आंसर आंसर की तरफ, ताकि मेरे टीचर को पता ना चले कि मैंने वहाँ पे कुछ गड़बड़ भी करी थी। और इसी तरीके से आप राइट या लेफ्ट जाएंगे, देख रहे होंगे मैं यहाँ पे स्लाइड कर रहा था from right to left, slide करके मैं दूसरी फोटो पे जा रहा था। ये मेरी दूसरी फोटो है, मैंने इसमें एडिट की जरूरत नहीं थी तो मैंने सीधा सीधा इसको छोड़ दिया। अब मैं क्या करूंगा, इसके यहाँ पर ये टिक का जो बटन है, जब आपकी सारी फोटोज जो हैं वो एडिट हो जाएं तो आप इस टिक के बटन को आप क्लिक करें ताकि वो फोटो जो है वो सेव हो जाए। तो आपको इस तरीके से वो फोटोज दिखाएगा कि भाई ये सेव हो चुकी हैं, कन्वर्ट PDF में हो चुका है। तो आपको ऑप्शन दिखाई देगा ऊपर PDF, PDF में आप कन्वर्ट कर देंगे। PDF में कन्वर्ट करने के बाद मैंने क्या करा था, जिप ये वाला जो नीचे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा ब्लर है, ये फाइल कंप्रेसर है कि आपको फाइल का जो साइज है वो छोटा करना है तो भी कर सकते हैं। ये मैंने ऐसे ही दबा दिया था आपको बताने के लिए, करें या ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ओके का बटन दबाएं, इसके बाद उसके बाद आएगा ऊपर यहाँ पर शेयर का बटन। शेयर के बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शंस आपको ये दिखाएगा, शेयर कहाँ कहाँ पे आप कर सकते हैं, कैसे कैसे कर सकते हैं।
तो शेयर करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप क्या करें, ये एडिट का बटन दबाएँ, ये वाला, ये जो पेंसिल बटन आपको दिखाई दे रही है ये एडिट है। एडिट से आप क्या कर सकते हैं, इसका जो नाम है ना, जो ये ऑटोमेटिक नाम ये जनरेट करता है वो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपका सपोज करो इंग्लिश का होमवर्क है, तो कौन सी डेट का है इंग्लिश, आपको डेट, इससे आपको क्या होगा, बहुत सारे आज के डेट में देखिए ऑनलाइन काम कर रहे हैं तो ऑनलाइन में बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा होता रहता है, फिर उसको सर्च करना बहुत मुश्किल है। तो आप अगर उसका नाम सही लिख देंगे पहली बार में ही, तो आप क्या करेंगे, इसको सर्च करने में आसानी हो जाएगी। सपोज करो आपका डीएल है तो आप लिख दें डीएल, और जिसका है उसका नाम लिख दें, तो डीएल नाम और डेट अगर लिखना चाहें तो। इसी तरीके से आपका होमवर्क है, मैथ का होमवर्क है, मैथ और कौन सी डेट का है, कौन से सब टॉपिक का है, वो आप लिख दें। तो इससे क्या होगा, आपको बाद में आसानी होगी। अभी तो देखिए एक ही डॉक्यूमेंट है, बाद में बहुत सारे हो जाएंगे। जब आप इसका नाम इसका एडिट कर लेंगे तो आप इसी ऑप्शन में आप इसको शेयर करेंगे, तो शेयर के ऑप्शन बहुत सारे हैं। तो शेयर के ऑप्शन बहुत सारे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने टीचर को या अपने फ्रेंड को, अपने मदर फादर को, या किसी दोस्त को आपको चाहिए तो वो मेल कर सकते हैं, या ड्राइव पे भी डाल सकते हैं। आप सीधा सीधा अपनी ड्राइव पे डालेंगे तो वहाँ से क्ला-, गूगल क्लासरूम में आप इसको सीधा सीधा अपलोड कर सकते हैं। तो ये तो आपको कुछ थे ऑप्शन जिस तरीके से आपको हो सकता है बहुत ही मदद हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपना आगे फॉरवर्ड करें आपके दोस्तों को। और thank you for watching, see you in the next video.